दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप यूको बैंक में जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट किस तरह ओपन कर सकते हैं। यूको बैंक में साथ ही आपको फ्री डेबिट कार्ड और चेक बुक की भी फैसिलिटी देखने को मिल जाएगी और केवाईसी कंप्लीट करने के लिए भी आपको बैंक पर जाने की जरूरत नहीं है, आप वीडियो केवाईसी के माध्यम से ही अपना केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, ये एक हमारे लिए बड़ी हेल्प होगी। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको यूको बैंक की साइट की लिंक मिल जाएगी, जहां पर आप क्लिक कर देंगे तो कुछ इस तरह आपके पास साइट आ जाएगी और यहां पर आपको अप्लाई नाउ का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसके नीचे इंस्टेंट ऑनलाइन सेविंग अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, जहां पर आपको क्लिक कर देना है। हम यूको बैंक का zero balance account यानी कि यूको डिजिटल सेविंग अकाउंट खोल रहे हो और यहाँ पर हमें कुछ इस zero balance account के फीचर्स दिए गए हैं, जैसे कि आप zero balance digital saving account instant ही खोल सकते हैं और आपका वीडियो केवाईसी के ज़रिए ही केवाईसी कंप्लीट हो जाएगी, आपको बैंक पर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको डेबिट कार्ड और चेक बुक जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे और आप इस अकाउंट से यूपीआई, आईएमपीएस, नेफ्ट और आरटीजीएस जैसे ट्रांजैक्शन भी कर सकेंगे और आप रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट भी कर सकेंगे और आप इस अकाउंट के ज़रिए बिल पेमेंट और रिचार्ज वगैरह ऑनलाइन ट्रांजैक्शन वगैरह जो भी कर सकते हैं। एप्लीकेशन करते दौरान अगर किसी एरर के कारण आप चालू एप्लीकेशन से ही बाहर आ जाते हैं तो यहाँ पर रिज्यूम एप्लीकेशन पर क्लिक करके आप जहाँ पर थे एप्लीकेशन पे वहाँ पर ही डायरेक्ट पहुँच सकते हैं, आपको दोबारा एप्लीकेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नया अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आप अपना ईमेल आईडी एंटर कर देंगे। यहाँ पर अपना वो वाला मोबाइल नंबर एंटर करेंगे जो कि आप बैंक अकाउंट के साथ लिंक करना चाहते हैं। ये रेफरल कोड का बॉक्स है जिसको आपको स्किप कर देना है। यहाँ पर ये जो कैप्चा है वो यहाँ पर बॉक्स पे एंटर कर देंगे। इस पहले बॉक्स पर टिक कर देंगे और यहाँ पर दूसरे बॉक्स पर भी टिक करेंगे तो आपको I agree करने को बोलेगा, तो I agree पर क्लिक करके स्टार्ट नाउ पर क्लिक कर देंगे। आपने जो मोबाइल नंबर एंटर किया था उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पर एंटर कर देंगे और वेरीफाई एसएमएस ओटीपी यहाँ पर क्लिक कर देंगे। और आपने जो ईमेल आईडी एंटर किया था उसके ऊपर भी एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर कर देना है और वेरीफाई ईमेल ओटीपी यहाँ पर क्लिक कर देना है। जिनकी आप एप्लीकेशन कर रहे हैं उनका आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर एंटर कर देंगे और नीचे जनरेट ओटीपी इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। आपके आधार के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उसके ऊपर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, जो कि आप यहां पर एंटर करके वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर लीजिएगा। दोस्तों, एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आपको यूको बैंक में अप्लाई ऑनलाइन करना है तो आपके आधार के साथ मोबाइल नंबर लिंक होना ज़रूरी है। अगर मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपको सबसे पहले मोबाइल नंबर लिंक करना करवाना होगा, उसके बिना आप ऑनलाइन एप्लीकेशन नहीं कर पाएंगे। आपके आधार कार्ड के नंबर के ऊपर से सभी डिटेल्स फेच की जाएगी, जैसे कि आपका फ़ोटो, आपका नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ, जेंडर और एड्रेस।
तो अभी यहाँ पर आपको नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। आपके पैन कार्ड का नंबर आप यहाँ पर एंटर कर देंगे और यहाँ पर बॉक्स पर टिक करेंगे जहाँ पर लिखा है कि मैं इंडिया का रहने वाला हूँ और इंडिया में टैक्स भरता हूँ, इंडिया के बाहर में कहीं भी टैक्स नहीं भरता और यहाँ पर नीचे नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर से आपको कुछ अपनी पर्सनल डिटेल देनी होगी, जिसमें सबसे पहला कस्टमर टाइटल आप सिलेक्ट कर लेंगे, मिस्टर मिसिस जो भी है, और यहाँ पर आपका नेम आपके आधार कार्ड के ऊपर से ले लिया गया होगा, तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आपका मैरिटल स्टेटस जो भी है, सिंगल, मैरिड, अनमेरिड सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर आपको आपका ऑक्यूपेशन सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर आपको ऑक्यूपेशन जो है वो बहुत से दिखाई दे जाएंगे, इसमें से जो भी आप काम करते हैं वो आपको यहाँ पर से सिलेक्ट कर देना है। एनुअल इनकम आप यहाँ पर से अपनी सिलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको इनकम के अलग अलग स्लॉट दिए गए हैं, लेकिन अगर आप स्टूडेंट है या फिर हाउस वाइफ है तो यहाँ पर आप एक लाख से पाँच लाख के बीच में इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर से आप अपनी कास्ट को सिलेक्ट कर लेंगे, जनरल में है, S C, S T, O B C में है, जो भी है सिलेक्ट कर लेंगे। और यहाँ पर आपको कम्युनिटी सिलेक्ट कर लेनी है, बुद्ध है, हिंदू है, मुस्लिम है, अदर है, जो भी है वो आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर देंगे। और यहाँ पर से आपको नॉमिनी की डिटेल एंटर करनी है। दोस्तों नॉमिनी ऐड करना बहुत ही ज़रूरी है, तो यहाँ पर आप नॉमिनी का नेम एंटर कर देंगे। यहाँ पर नॉमिनी की जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो सिलेक्ट कर लेंगे। नॉमिनी आपका क्या लगता है, क्या रिलेशन है, वो यहाँ पर से आप सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर नॉमिनी का पूरा एड्रेस एंटर कर देंगे। यहाँ पर से अपना जो भी स्टेट है सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर से आपका जो भी सिटी है वो सिलेक्ट कर लीजिए। और जिस भी ब्रांच में आपको अकाउंट ओपन करना है वो ब्रांच आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर आप जो भी ब्रांच सिलेक्ट करेंगे उसी में आपका अकाउंट खुलेगा। तो अगर आपको नहीं मालूम कि आपके घर के नज़दीक कौन सी ब्रांच है वो आपको तो गूगल से जान लेना है और यहाँ पर आपको वही ब्रांच सिलेक्ट करनी है जो कि आपके नज़दीक में है। और यहाँ क्रिएट माई अकाउंट पर क्लिक कर देंगे और आपके अकाउंट की डिटेल आपको दी जाएगी, जैसे कि आपका अकाउंट नंबर, आपका नेम, आपका एफएससी कोड, आपका ब्रांच नेम, आपका ब्रांच का एड्रेस और आपने जो मोबाइल नंबर लिंक किया है वो आपको यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों अभी हमें अकाउंट डिटेल तो मिल गई, लेकिन हमारा अकाउंट जो है वो अधूरा है, क्योंकि अभी हमारी केवाईसी जो है वो कंप्लीट नहीं हुई है। तो यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट करना, वीडियो केवाईसी कंप्लीट करना बहुत ही ज़रूरी है। तो वीडियो केवाईसी करने के लिए यहाँ पर अप्लाई वीडियो केवाईसी पर क्लिक कर देंगे। आप जिस भी डेट पर वीडियो केवाईसी करना चाहते हैं वो डेट आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर लेंगे और उस डेट पर आप किस टाइम स्लॉट पर केवाईसी करना चाहते हैं वो टाइम स्लॉट आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर लेंगे। आपके मदर का नाम आप यहाँ पर से एंटर कर देंगे, आपके फादर का नाम आप यहाँ पर से एंटर कर देंगे। स्टेट कोड तो यहाँ पर आ ही जाएगा, उसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। आपका कौन सा डिस्ट्रिक्ट है वो आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर लीजिए। आपके स्पाउस का टाइटल यानी कि आपके हस्बैंड या फिर वाइफ का टाइटल जो भी है यहाँ पर से सिलेक्ट कर लीजिए और आपके स्पाउस का नाम आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। और आप और आप थोड़ा सा नीचे स्लाइड कर देंगे। यहाँ पर से आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, जैसे कि आपको आपके आधार कार्ड का फ्रंट साइड आपको यहाँ पर से अपलोड करना है, आधार कार्ड का बैक साइड यहाँ पर से अपलोड करना है, आपका पैन कार्ड आपको यहाँ पर से अपलोड करना है, आपका पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो आपको यहाँ पर अपलोड करना है।
और आपका सिग्नेचर आपको यहाँ पर से अपलोड करना है। सिग्नेचर आपको ब्लैंक पेपर पर ब्लैक या फिर ब्लू पेन से करना है और वो अपलोड करना है। चलिए मैं एक डॉक्यूमेंट अपलोड करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर से मैंने फॉर एग्जांपल आधार कार्ड जो है वो सिलेक्ट किया और यहाँ पर आपको अपलोड पर क्लिक कर देना है। तो कुछ इस तरह आपका जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड हो जाएगा। इसी तरह आपको ये सभी जो डॉक्यूमेंट्स है वो अपलोड कर देने हैं और यहाँ पर शेड्यूल वीडियो केवाईसी पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आप शेड्यूल वीडियो केवाईसी पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपने जो मोबाइल नंबर यहाँ पर रजिस्टर किया है उसके ऊपर एक मैसेज जाएगा। उस मैसेज में आपका जो टाइम है वो और आपकी डेट है जिस पे आप केवाईसी करने वाला है, जिस डेट और टाइम पे वो लिखी होगी और वहाँ पर साथ ही में आपको एक लिंक प्रोवाइड की जाएगी। तो आपका जो टाइम और स्लॉट है उस टाइम पर आपको उस मैसेज पर जाना है और वहाँ पर जो आपको लिंक दी गई है उस लिंक पर क्लिक करके आपका वीडियो केवाईसी जो है वो करना है। दोस्तों वीडियो केवाईसी के दौरान आपके पास आपका ओरिजिनल पैन कार्ड होना चाहिए, ओरिजिनल आधार कार्ड होना चाहिए और आपके पास एक ब्लैंक पेपर और एक पेन होना चाहिए ताकि आप सिग्नेचर करके उनको दिखा सकें। इन तीन डॉक्यूमेंट के ऊपर से ही आपका जो केवाईसी है वो कंप्लीट हो जाएगा। आप जैसे ही अपना वीडियो केवाईसी कर लेंगे तो आपका जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। आपका ऑनलाइन जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा और एक्टिवेट भी हो जाएगा। उसके विद इन पंद्रह दिन आपका जो एटीएम है वो आपके पास पहुंच जाएगा। और मैंने uco bank के ऊपर और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस बना रखे हैं जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो पसंद आए तो एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर से कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। आपके लाइक से और सब्सक्रिप्शन से हमें मोटिवेशन मिलेगा।